ओम्नमाहसिवाय हरहर महादेव नमस्कार भेलू प्यार में आपका स्वागत है आसा करता हूँ आप लोग भी बहुत अच्छे हों साथियों जीमन में तीन चीज़ें तोज समझ कर दें तो मित्रों पहला है जबाब दूसरा है चला है तीसरा है उधार अगर रियाह तीन चीज़ें को सोच समझ कर अगर आप किसी को देते हैं तो हम ऐसा आप खुशाहाल रहेंगे इस बात पर ध्यान दें तो मित्रों आज हम इस विडियो में एक जबर जस्त उपाए दे रहा हूं दो बैक्तियों में घ्यंकर लडाई होगी यह दोनों बैक्ति कुट्टे के समान आपस में लड़ते रहेंगे और लड़ते लड़ते दोनों अलग हो जाएं जीमन भरके ऐसा यह सक्ति साली उपाए हैं तो साथियों देखा जाता है कि जो बैक्तियों में ऐसे सम्मंध बन जाते हैं जिसके चलते हर परिवार में हिंता टेंसन पैदा हो जाती है और तरह तरह के ठीकाईतें पहुंचती रहती हैं तो अगर आप चाहते हैं कि हम इन दोनों को अलग कर दें जीवन भर के लिए इनकी दोस्ती छूट जाए तो कर ले इस उपाए को बेलकुल सहाज उपाए है मित्रों तो मित्रों इस उपाए को आप किसी भी दिन कर सकते हैं सून शान जगा होना चाहें और घर में ही बैठ कर करना है ऐसे जगा चुने जहां कोई टोक टाक न करें वहां बैठ कर घर में ही कर सकते हैं बाहर भी चाहें तो बाहर भी कर सकते हैं तो कहीं भी आप जगा का चुनाव कर लें ताकि कोई टोक टाक न करें वहां बैठ कर अराम से कर लें तो मित्रों इसके लिए आपको उत्तर दिषा बैठ कर अपने मुह को उत्तर दिषा कर लें और अपने दोनों पैर को ऐसे पालाथी मार लें फिर बैठ ले और बैठने के बाद अब अपने ध्यान को उन दोनों ब्यET्तियों को ध्यान में उतारें और उतारने के बाद मित्रों आपको यह दो अंगुली का सहरा लेना है इसको तरजनी बोलते हैं तो आपको जब तक यह परियोग पूरा नो हो तब तक यह मुद्रा बना कर लखना है तो कैसे बनाना है मित्रों देखिए ऐसे क्रॉस तो क्रॉस में नीचे लेफ्ट होना चाहिए और उपर से राइट यानि जाहिना उपर बाया नीचे ऐसे क्रॉस बनावे मित्रों और बना करके आप बैठें और उन दोनों का ध्यान करें और करते हुए दोनों आखें को बंद कर ले और बंद करने के बाद उन दोनों के विशय में सोचें यह खुब लड़ रहे हैं इन दोनों को अब दोस्ती तूट जाएगी या तूट रहा है आपस में यह खुब लड़ रहे हैं लेकिन यह मुद्रा को बना कर रखना है जब तक परयोग आपका खतम नो हो अब मित्रों आपको फिर यह सुचने के बाद कहने के बाद यह सक्ति साली मंत्र को आठ बार बोज देना है तो मित्रों इस्क्रीन पर भी आप मंत्र देखें जहां मंत्र के बीच में नाम आया है दो नाम तो पहले पूरुष का रखें फिर इस्तिरी का नाम रखें तो मंत्र कौन सा है आप इस स्क्रीन पर भी देखें ओम ब्रेम हंग नाम फिर दुसरे का नाम दह पूरे तो लास्ट में दूसरा नमर में इस्तिरी का नाम रहेगा पहला पूरुष का अगर मित्रों दोनों पूरुष पूरुष है तो किसी का भी नाम पहले रख सकते हैं अगर दोनों इस्तिरी इस्तिरी है तो किसी का नाम आप कहीं रख सकते हैं यहां ध्यान रहे, अगर इस्तिरी पूरुस है, तो पूरुस का पहले नाम इस्तिरी का बार, अब आठ बार आपको बोल देना है, फिर अपनी आखें को खोल देना है, मुद्रा यही रहेगा अभी, आखें को खोल देना है, दोनों अंगलियों को अब हटा लें, और हटाने क जमीन पर ट्रच कर दें ऐसे दोनों को वाला गलत हुआ के फिर अंगली उठा लें अब मित्रों आप वहां खड़ा हो जाईए जहां आप यह परियोग कर रहें खड़े हो कर तीन तीन बार तीन बार नाम बोलें पहले पूरुष का फिर इस्तिरी का है अगर दोनों पूरुष हैं तो पूरुष पूरुष का नाम तीन तीन बार बोल जें अब बोल के मित्रों आप वहां से हट जाएं चल दें अब देखेंगे मित्रों तीन से चार घंटे के अंदर इन दोनों के अंदर दुष्मनी पैदा होगी और भ्यंकर लडाई हो जैसे दो पुटे आपस में लडते हैं वैसे लडाई चाले और जीवन भार के लिए दोनों अलग-अलग हो जाएं तो मित्रों यह एक सहज और सरल और बेलकुल असान उपाय है लेकिन अत्यंत सक्ति सालिव यह कि इसके साथ मंतर जुड़ा हुआ है तो इस उपाय को मंतर सक्ति सालिव बना दोता है तो मित्रों वीडियो के कमेंट बक्स में जये सिरे राम जरूर लिखें तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्या तो इस वीडियो में इतना ही और हमें दीजे जाजात नमस्कार